आत्मा के समीप रहने कापर्व पर्युषण पर्व 24 माइनस इकतीस अगस्त पर विशेष पर्व का सीधा अर्थ है उत्सव, त्योहार या हंसी खुशी का कोई विशेष दिन या समय। साल भर में कोई न कोई समय ऐसा आता रहता है जब लोग खूब खुशियों मनाते हैं, कभी रंगों से खेलते हैं, कभी दिए जलाकर रोशनी फैलाते हैं, कभी हथियारों की पूजा करते हैं तो रक्षा का वचन देते हैं। अपनों की लंबी उम्र और परिवार के सुख के लिए व्रत रखने के दिन भी आते हैं। इसी कड़ी में जैन धर्म में पर्युषण को महापर्व का दर्जा दिया उपाध्याय श्री रखींद्र मुनि जी गया है। ज्यादातर त्योहार लौकिक होते हैं, बाहरी दुनिया और शरीर के पोषण से जुड़े होते हैं। पर्युषण पर्व अलौकिक पर्व है, यह आत्मा को समर्पित है। एक बाहरी रंग है जिसमें त्योहार के नाम पर चेहरे और शरीर को रंगा गया। एक रंग है अंतर्मन में बसी करुणा और मैत्री का, जिसमें अपने मन और आत्मा को रंगा गया ताकि पूरे अस्तित्व से हम मिल सके और बता सके कि मैं सबका मित्र हूँ और सब मेरे मित्र हैं। पर्युषण पर्व का अर्थ है आत्मा के समीप रहने का पर्व, बाहर भटकती चेतना को उसके केंद्र आत्मा से मिलाने के दिन, इंद्रियों के द्वार से बाहर बहती ऊर्जा को भीतर समेट कर मन को आमलीन करने के दिन, जब आज तनाव, अशांति, अवसाद जैसे मानसिक पीड़ा देने वाले रोगों से हरेक को हर दिन सामना करना पड़ता है, वहां पर्युषण पर्व वरदान की भांति है। ज्ञान की सुंदर राह पर चलकर मैत्री के गीत गाए जाएं, सुख और संतोष के बीज बोए जाएं ताकि शांति और संतुष्टि के छायादार वृक्ष फल दे सके। इसीलिए पर्युषण के इस पर्व को आठ दिन तक मनाया जाता है। श्रद्धा की जमीन पर ससन के बीज बोए जाते हैं, करुणा मैत्री की फसल उगाई जाती है ताकि जो मन बाहर ही बराहर भटक कर दीनहीन बन गया है उसे परमात्मा का अमृत मिल सके, वह स्वस्थ हो सके। यह आठ दिन आत्मा में डूबने के हैं, जिसमें अंतिम दिन को संवत्सरी के रूप में मनाया जाता है। इन आठों दिनों में जैन धर्मावलंबी अपनी क्षमतानुसार उत्साह से जप तप करते हैं, दान, ध्यान, स्वाध्याय, सेवा, प्रवचन, गुरु दर्शन में समय बिताते हैं। अपनी गलतियों की आलोचना करके प्राणी मात्र से क्षमा याचना करते हैं। ये आठ दिन आत्मा में रमण के दिन हैं। यह महापर्व है, पर्वाधिराज है, क्योंकि ये आठ दिन हमें सदा बने रहने वाले आनंद की ओर ले जाते हैं। श्वेतांबर संप्रदाय में आठ दिन पर्युषण पर्व और दिगंबर संप्रदाय में दस दिनों को दशलक्षण पर्व के तौर पर मनाते हैं। लक्ष्य एक ही है, हम स्वयं को निर्दोष बना सकें और अरिहंत बनकर मुक्त हो सकें।